Hello friends, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं digitalis purpurea medicine की बात करूंगी और उसके सारे सिम्टम्स को कवर करूंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Digitalis purpurea इसका फुल नेम है, इसको हैनीमैन ने प्रूव किया है। ये स्क्रोफ्यूलरेशी फैमिली से बिलोंग करता है। इसका कॉमन नेम है फॉक्स क्लोव। अब इसके सिम्टम्स की हम बात करते हैं। इस मेडिसिन में क्या-क्या सिम्टम्स मिलते हैं। Sudden flashes of heat followed by great nervous weakness and irregular intermittent pulse occurring at the climacteric aggravated by the least motion. अचानक से बहुत गर्मी लगती है, उसके बाद क्या होता है, वीकनेस होना लगता है, नर्वसनेस होने लगती है। इरेगुलर इंटरमीडिएट पल्स मतलब एक पल्स होगा एक बीट, दूसरा बीट नहीं होगा, ड्रॉप कर जाएगा, फिर थर्ड बीट होगा। अकरिंग एंड क्लाइमेक्टेरिक उस टाइम में होता है औरतों को जब उनका पीरियड ख़त्म होने पे हो, मेनोपॉज पे हो। और इस टाइम में अगर पेशेंट थोड़ा सा भी मूव करेगा, हटेगा, चलेगा या फिर बॉडी भी मूव करेगा तो उसको उसकी तकलीफ़ बढ़ जाती है। अब हम इसके हर सिम्टम की बात करते हैं। Digitalis एक हार्ट की बहुत ही अच्छी मेडिसिन है जहाँ पर आपको इंटरमीडिएट या इरेगुलर पल्स मिले, मतलब वो पल्स रेगुलर नहीं होगा, एक बीट होगा फिर ड्रॉप होगा फिर दूसरा तीसरा बीट आएगा ऐसे। तो weak heart without valvular complication, heart इसका वीक होता है, पंपिंग एक्शन कम, कम हो जाता है, खून निकालने का जो स्टैमिना होता है, लेकिन वल्वुलर कॉम्प्लिकेशन नहीं होता, हार्ट वॉल्व डिजीज़ नहीं होती इसमें। Sensation as if the heart would stop beating if she moved, ऐसा लगता है कि थोड़ा सा भी अगर हिलेंगे, थोड़ा सा भी मूव करेंगे तो हार्ट अपना काम करना रोक देगा। इसके रिलेशनशिप में को, कोकेन भी है। Faintness और sinking at the stomach, exhaustion, extreme prostration, feeling as if he were dying. पेट में ऐसा इतना सिंकिंग फीलिंग आता है। सिंकिंग फीलिंग उसको बोलते हैं जब आपको कई बार डायरिया हो गया हो तो उसके बाद जब आप वॉशरूम से निकलते हैं तो आपके पेट में ऐसा फीलिंग आता है कि और ताकत नहीं है और जान नहीं है आपके अंदर, उसी को सिंकिंग फीलिंग इन एब्डोमेन कहते हैं। फिर पेशेंट को ऐसा लगता है कि वो मर जाएगा। Nightly emission with great weakness of the genital after coition. Night में इमिशन होता है, उसके बाद उसके प्राइवेट पार्ट्स में में बहुत वीकनेस होती है, लगता है कि उसमें जान नहीं है। ये कब होता है? कोशन या फिर इंटरकोर्स के बाद। इसके ड्रीम्स की अगर हम बात करें तो इसको ड्रीम आती है of falling, nightmare, fright in cardiac affection, लगता है कहीं से गिर जाएगा, भूत प्रेत का या एंड डरने का। इसके साथ इसका कार्डियक डिजीज़ भी रहता है। Digitalis में जितनी भी बीमारियां हों उसके साथ उसको कार्डियक प्रॉब्लम या हार्ट की प्रॉब्लम रहना मस्ट है। Great weakness of the chest can not bear to talk, इतना ज़्यादा चेस्ट में वीकनेस लगता है, छाती में इतनी कमज़ोरी लगती है कि वो इवन बात भी नहीं कर पाता है। इसके रिलेशनशिप में हम स्टर्नम में देखते हैं। Stool very light, ash colour, delayed, chalky, Chelidonium podophyllum, almost white, Calcarea carb and cinchona, pipe stem stool, involuntary. Stool जो होता है बहुत लाइट होता है, ऐश कलर का होता है, येलो की जगह ऑलमोस्ट वाइट होता है। पाइप स्टेम स्टूल मतलब पूरा एक पाइप की तरह पतला ऐसा होगा, उसमें कोई बीच में इरेगुलरिटी नहीं होगी। इनवॉलेंट्री मतलब अपने आप होते रहता है, विदाउट हम जब स्टूल पास करना चाहते हैं तो स्टूल पास होता है, हम उसे रोक भी सकते हैं, लेकिन इसमें आप रोक नहीं सकते स्टूल को, इनवॉलेंट्री स्टूल होता रहता है। Pulse full irregular, very slow and weak, intermitting every third, fifth और सेवेंथ बीट। ये पल्स digitalis का बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसके बेसिस पे बहुत सारे होम्योपैथिक डॉक्टर digitalis को प्रिस्क्राइब करते हैं कि पल्स फुल होगा लेकिन इरेगुलर होगा, रेगुलर नहीं होता है। कब होगा? इंटरमीटिंग एवरी थर्ड, फिफ्थ और सेवेंथ बीट। थर्ड मिलेगा, उसके बाद फोर्थ नहीं मिलेगा, फिर फिफ्थ आएगा, फिर सिक्स्थ नहीं मिलेगा, सेवेंथ मिलेगा। मतलब जब आप किसी पेशेंट का पल्स चेक करेंगे हाथ में तो उसको आप एक बीट, दो बीट, थर्ड बीट ऐसे नहीं मिलेगा, फर्स्ट मिलेगा बीट, देन थर्ड मिलेगा, देन फिफ्थ मिलेगा, ऐसे। Face pale, death like appearance and bluish red. जब कार्डियक अफेक्शन हो या कार्डियक ब्लॉक हो तब ऐसा होता है, पूरा चेहरा पेल हो जाता है, जैसे कि चेहरे का रंग उड़ गया है, रेडनेस नहीं है, बदन में खून नहीं है, डेथ लाइक अपीयरेंस ऑफ पेशेंट मर जाएगा। Blueness of skin, eyelid, lip, tongue, cyanosis. पूरा स्किन जो होता है वो ब्लू हो जाता है। यूजुअली ब्लूनेस को हम लोग सियानोसिस कहते हैं मेडिकल टर्म में। ये उस वक्त होता है जब आपके बॉडी में बिल्कुल भी खून नहीं रहता है, तो खून की रफ्तार की या खून को पहुंचने में ऑर्गन्स में कमी होती है, तो वहाँ पे वो स्किन ब्लू हो जाता है, जिसको मेडिकल टर्म में सियानोसिस भी कहते हैं। Distended vein on lid, ear, lips and tongue. Respiration irregular, difficult, deep sighing. सांस लेने में तकलीफ़ होती है, इरेगुलर होती है। जैसे एक नॉर्मल रेट होता है, एक मिनट में इतना बार है, तो वो रेस्पिरेशन इरेगुलर होता है। डीप शाइंग, बहुत ज़ोर ज़ोर से पेशेंट सांस लेता है। The fingers go to sleep frequently and easily. Finger go to sleep का मतलब है कि अब हाथ में या हाथ की उंगलियों में भी ताकत नहीं है, वो भी गिरे जा रहे हैं। Dropsy, post scarlatinal in Bright disease with suppression of urine of internal and external part with fainting when there are organic affection of the heart. Dropsy मतलब बदन में पानी जम के जो बदन फूल जाता है, जिसको हम अगर प्रेस करेंगे स्किन में या पैर में तो वहाँ पे गड्ढा पड़ जाए, उसको ड्रॉप्सी कहते हैं। ये कब होता है? स्कारलेटिना एक रैश है उसके बाद हो, या फिर ब्राइट डिजीज़ किडनी डिजीज़ को कहते हैं, जब किडनी में यूरिन कम एक्सक्रीशन होता है बॉडी से, सप्रेशन होने लगता है, तो पानी बॉडी में ही जमा होने लगता है, जिसकी वजह से ड्रॉप्सी होती है। इंटरनल पार्ट मतलब जैसे कि किडनी में पानी होना, लंग में पानी होना। एक्सटर्नल पार्ट हमारे हाथ पैर में जो फूलापन दिखता है। With fainting there are organic affection of the heart, और ऑर्गेनिक अफेक्शन मतलब disease of the heart. Fatal syncope may occur when being raised to upright position. अगर ऐसे पेशेंट को जिसको digitalis का पेशेंट जो सोया हुआ है उसको आप बैठाएंगे या खड़ा करेंगे तो वो हो सकता है फ़ौरन ही गिर जाए और ये फैटल होगा, मतलब उसकी डेथ भी हो सकती है।
अगर DIGITALIS के रिलेशनशिप की बात करें हम तो cinchona antidote the direct action of the digitalis and increase the anxiety. अगर किसी ने DIGITALIS बहुत ज़्यादा खा लिया है, DIGITALIS पॉइजनिंग भी होती है, इसको पॉइजनिंग के लिए भी यूज़ किया जाता है। अगर आप इसके क्रूड फॉर्म को खा लें तो इसको एंटीडोट करने के लिए अगर सिनकोना दिया जाए तो इसको ये एंटीडोट कर देता है। एग्रावेशन मतलब होता है किसी भी सिम्टम का जो कोई मेडिसिन है उसका सारा सिम्टम किस क्या क्या चीज़ करने से बढ़ जाता है। तो इसके एग्रावेशन है when sitting, specially when sitting erect. अगर वो बैठ के है, क्योंकि खून की कमी है तो उसके ब्रेन में खून नहीं जा पाएगा, इसलिए उसको तकलीफ़ होती है बैठने में। एकदम इरेक्ट पूरा सी, सीधा होकर अगर बैठे तो और भी ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। तो फ्रेंड, ये DIGITALIS के सिम्टम को मैंने कवर किया है। ये एलन की नोट का सिम्टम्स है सारा, इसमें बोरिक के सिम्टम सिर्फ एक ही थे जो ड्रीम का था। तो होप मेरा वीडियो ये आपको पसंद आया होगा। ये वीडियो स्पेशली होम्योपैथी के स्टूडेंट्स के लिए है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और सबके साथ शेयर कीजिए।